दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 14 जुलाई की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। आज का रिवीजन क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी 41 वर्ष बाद किस देश की यात्रा करने वाले भारत के तीसरे प्रधानमंत्री बने? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दिया है? तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? नेपाल के प्रधानमंत्री ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में दिव्यांग छात्रों के लिए एक विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा? दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा झारखंड, यानी कि C is the right answer. तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में शैली डुवेल का निधन हुआ है, वे कौन थी? राइट आंसर रहेगा दोस्तों तीसरे का, ये एक अभिनेत्री थी, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में कौन सा विश्वविद्यालय हिंदू, बौद्ध और जैन अध्ययन के लिए केंद्र स्थापित करेगा? सही आंसर रहेगा जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, यानी कि जेएनयू, यानी कि राइट आंसर ए रहेगा। पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों ने पूर्व अग्निवीरों को कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? राइट आंसर रहेगा दस प्रतिशत। आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें, आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, जिसके अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, वो भी पूरी लाइफ टाइम के लिए, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं और इसी व्हाट्सअप नंबर पर आप बारकोड से भी पेमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर देना इसी व्हाट्सअप नंबर पे।
छठा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के युवा पर्वतारोही नीतीश सिंह ने किस देश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी माउंट किनाबुलु का पर तिरंगा फहराया है? तो राइट आंसर रहेगा दोस्तों मलेशिया की सबसे ऊंची चोटी है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में बागवानी में प्रतिष्ठित कृषि नेतृत्व पुरस्कार 2024 हेतु सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में किसे चुना गया है? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों नागालैंड, यानी कि B is the right answer. Question number आठ है, हाल ही में किसने पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भारतीय ओलंपिक संघ के साथ साझेदारी की है? क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर रहेगा प्यूमा, यानी कि B is the right answer. Question number nine है, हाल ही में उत्तर प्रदेश आम महोत्सव 2024 का उद्घाटन किसने किया है? सही आंसर रहेगा दोस्तों योगी आदित्यनाथ जी ने, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में किस बैंक ने इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग सुरक्षा बढ़ाने के लिए सेफ्टी रिंग लॉन्च किया है? सही आंसर रहेगा पीएनबी, यानी कि C is the right answer. ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस दिन को संविधान हत्या दिवस घोषित किया है? ग्यारहवें क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा दोस्तों 25 जून को, यानी कि B is the right answer. Question number बारह है, हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े राम सॉरी रामायण मंदिर के निर्माण का दूसरा चरण कहाँ शुरू हुआ है? सेशन आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और शेयर करना अपने हर एक ग्रुप में दोस्तों के साथ में। ये वीडियो सुबह साढ़े छः बजे only top study YouTube channel पर रेगुलर आती है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इस वीडियो को ज़रूर देख लिया करें। सही आंसर रहेगा दोस्तों बिहार, यानी कि C is the right answer.
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में प्रवासियों के लिए सबसे किफ़ायती देशों की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा वियतनाम, यानी कि B is the right answer. Question number fourteen है, जस्टिस गुरमीत सिंह संधावलिया को किस राज्य के हाईकोर्ट का चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है? राइट आंसर रहेगा मध्य प्रदेश का, यानी कि C is the right answer. Question number fifteen है, new space research and technology ने उमलिंग ला दर्रे पर मानव रहित हवाई वाहन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। उमलिंग ला दर्रा किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर रहेगा लद्दाख में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी वर्ल्ड प्रोस्पेक्टस 2024 रिपोर्ट्स के अनुसार भारत की आबादी में 2060 के बाद कितने प्रतिशत की कमी आएगी? राइट आंसर रहेगा 12 परसेंट की, यानी कि A is the right answer. Question number seventeen है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन परिषद का एक सौ बत्तीसवां सत्र कहाँ आयोजित हुआ? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों लंदन में, यानी कि B is the right answer. Question number eighteen है, हाल ही में विश्व का पहला वॉइस असिस्टेंट मोसी किस देश की एआई कंपनी ने कंपनी में लॉन्च किया है? राइट आंसर रहेगा फ्रांस की, यानी कि B is the right answer. उन्नीसवां क्वेश्चन है, जून 2024 में देश में खुदरा मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन बढ़कर कितना हो गया है? 5.08 परसेंट, यानी कि D is the right answer.
क्वेश्चन नंबर बीस है, सीआरपीसी की किस धारा के तहत तलाकशुदा मुस्लिम महिला अपने पति से गुजारा भत्ता मांग सकती है? सीआरपीसी धारा 125 के तहत, यानी कि A is the right answer. अब ये 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स थे। बात कर लेते हैं आज के होमवर्क के बारे में। हाल ही में किस संगठन ने medical device information system launch किया है? इस क्वेश्चन का आंसर सभी स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसका सही उत्तर मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में बताएंगे। पाँच सेकंड का समय आपके पास। राइट आंसर रहेगा मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग दोस्तों त्वचा है, यानी कि D is the right answer. और हमारा कल का होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में पाकिस्तान में किसी हाई कोर्ट की पहली महिला चीफ जस्टिस कौन बनी है? तो राइट आंसर रहेगा आलिया नीलम। और अगर आप लोगों ने अभी तक मास्टर PDF नहीं ली है तो आप ले लीजिए, एक सौ सत्तर रुपये की PDF है, इसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे पूरी लाइफ टाइम तक के लिए, आप कितनी बार भी पढ़ सकते हैं। मास्टर PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे व्हाट्सअप नंबर दोनों जगह रहेगा। लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करके आप डायरेक्टली प्राप्त कर सकते हैं। सेशन पसंद आए तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।